Hello students, class tenth mathematics में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है समांतर श्रेणियां। उसकी exercise 5.2 हम स्टार्ट कर चुके हैं। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेंथ को। आपके सामने है, किसी AP का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है, इसका सार्व अंतर ज्ञात करें। तो इसको समझने के लिए आप ऐसा समझो कि हमारे पास मान लो किसी सिटी में दो बिल्डिंग्स हैं, इस तरफ से दो बिल्डिंग हैं, एक बिल्डिंग 50 मीटर ऊंची है और दूसरी बिल्डिंग 30 मीटर ऊंची है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये बिल्डिंग इससे कितनी ज्यादा अधिक है, कितनी ज्यादा ऊंची है, तो आप क्या करोगे, ये जो लंबाई है इसमें से ये वाली लंबाई माइनस कर दोगे तो आपके पास आ जाएगा, मतलब 50 माइनस 30 किसके बराबर हो जाएगा, 20 के। तो हम ये कहेंगे कि ये जो पहली वाली बिल्डिंग है इससे 20 मीटर अधिक है। जब कहीं पर ये स्टेटमेंट लिखी होती है ना, तो हम क्या कहते हैं, अब देखो हमने ऐसा लिखा है ना, अब देखो ये बिल्डिंग इससे 20 मीटर अधिक है, इसको हमने यहां पर कैसे लिखा हुआ है, हमने लिखा है ये बिल्डिंग की जो ऊंचाई है माइनस ये बिल्डिंग की जो ऊंचाई है बराबर 20। ये तरीका होता है लिखने का। इसी तरीके को हम यहां पर भी इस्तेमाल करेंगे। लिखा है किसी AP का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है, मतलब सत्रहवां पद दसवें पद से सात अधिक है। तो कैसे लिखेंगे, सत्रहवां पद जैसे यहां लिखा ना, ये वाली बिल्डिंग की ऊंचाई इससे 20 अधिक है, तो इन दोनों को माइनस करके 20 के बराबर लिख दिया। इसी तरीके से सत्रहवां पद और दसवें पद को माइनस करके सात के बराबर रख दो, तो आप बोलोगे ए सत्रह माइनस ए दस इक्वल टू सात। यही मतलब है सत्रहवां पद दसवें पद से सात अधिक है। ठीक है, और भी तरीके हो सकते हैं, पर यह भी तरीका मैंने इस तरीके के हिसाब से समझाया है आपको। अब ए सत्रह को हम कैसे लिखेंगे, ए सत्रह का फॉर्मूला होगा A plus sixteen D minus A ten का फॉर्मूला होगा ए प्लस नाइन डी और इक्वल है सेवन। ब्रैकेट में रखा है क्योंकि साइन चेंज होंगे यहां पर। तो ए प्लस सिक्सटीन डी, अब मैं अगर ब्रैकेट खोलूंगा तो दोनों के साइन चेंज हो जाएंगे, मतलब ए को माइनस मिल जाएगा, नाइन डी को भी माइनस मिल जाएगा, कुछ ऐसे लिखा जाएगा minus A minus nine D equal to seven. अब ये देखें ए से ए कैंसिल हो चुका है, sixteen D minus nine D कितना होगा, ये होता है आपका सेवन डी। तो सेवन डी किसके बराबर हो गया, सेवन के, और यहां से डी आ जाएगा आपका सेवन बाय सेवन, इस सेवन को सेवन से डिवाइड करो, आंसर कितना आ गया वन। डी को हम क्या कहते हैं, सार्व अंतर, तो आपके पास यहां पर सार्व अंतर कितना आ गया, वन आ गया। तो इस तरीके से हमारा ये वाला क्वेश्चन भी यहां पर कंप्लीट हो जाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.